दोस्तों, आपको पता होगा कि परफ्यूम्स जो हैं उसमें AROMA CHEMICALS डलते हैं अलग-अलग प्रकार के, जो भी अपने नेचुरल्स, नियर नेचुरल्स और सिंथेटिक परफ्यूमरी नोट्स होते हैं उनको मिलाकर ही दोस्तों परफ्यूम्स बनाए जाते हैं, चाहे वो डिज़ाइनर ब्रांड के हों या फिर एक्सपेंसिव लग्जरी ब्रांड्स के। तो दोस्तों क्यों ना आज हम आज के वीडियो में डिस्कस करें कुछ मज़ेदार ऐसे मॉलिक्यूल्स जिनके बारे में शायद आप लोगों ने कभी नहीं सुना। इनमें से most of the ingredients synthetic हैं और कुछ नेचुरल्स हैं, तो ये सारे कंपोनेंट्स मिलाकर परफ्यूम्स बनाए जाते हैं ज़्यादातर। ऑफ कोर्स हम सारे AROMA MOLECULES को तो कवर नहीं कर सकते, लेकिन जो पॉपुलर हैं उनके बारे में आज बात करेंगे। हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome back to the channel perfume Guru. I hope आज के वीडियो के लिए आप एक्साइटेड हो दोस्तों, क्योंकि आज हम AROMA MOLECULES की बात करने जा रहे हैं। है कि नहीं मज़ेदार वीडियो कॉन्सेप्ट? अगर वीडियो कॉन्सेप्ट अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि मेरे हिसाब से आज का वीडियो बहुत यूनिक है। जो लोग परफ्यूमरी में इंटरेस्टेड हैं, जो लोग परफ्यूमरी सीखना चाहते हैं, या जो लोग थोड़ा सा डीप ड्वेल्व करना चाहते हैं, इस सब्जेक्ट को समझना चाहते हैं और करीबी म-, जाना चाहते हैं अपने परफ्यूम्स के, you know the passion of fragrances दोस्तों, इसीलिए आप ये चैनल देखते हैं। आप यहाँ पर कोई बिजनेस पोर्टल पर नहीं घूम रहे हैं कि मैं यहाँ पर प्रमोशनल या स्पॉन्सर्ड कंटेंट बनाऊँ, ठीक है दोस्तों। तो let's start with some of the perfume molecules, क्योंकि काफ़ी है यहाँ पर, मुझे लगता है कि पंद्रह होंगे। Let's start, जल्दी जल्दी एक एक को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं दोस्तों, कौन सा लें सबसे पहले, कौन सा लें? All right, let's discuss something which is found in very expensive perfumes, Orris जिवको। दोस्तों बाय the way पहले बता दूं, जितने भी AROMA CHEMICALS हैं हमारे प्यारे भाई, हमारे पुराने व्यूअर कपिल व्यास जी ने भेजे हैं। अगर आप परफ्यूमरी सीखना चाहते हैं, अगर आप इन केमिकल्स को ऑब्टेन करना चाहते हैं, आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर भी उनसे मिल सकते हैं। मैं उनका इंस्टाग्राम आईडी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। Thanks to Kapil व्यास भाई, he has sent these, uh, little samples, बड़ी मेहनत से उन्होंने बनाया, and he has also sent his perfumes, जो उन्होंने अच्छी हाई क्वालिटी के ऑयल्स बड़ी-बड़ी परफ्यूम कंपनी से लेकर, uh, जो महंगे परफ्यूम्स, लग्जरी परफ्यूम्स आते हैं, उनके ऑल्टरनेटिव्स बनाए, तो वो भी उनका है, वो कभी और डिस्कस करेंगे। आज पहले ये डिस्कस करते हैं because हर इंसान जो भी हमारे चैनल से जुड़ा हुआ है कुछ एक्स्ट्रा कोशिश करता है आप लोगों को देने के लिए। So this is which I, this is something which I really appreciate. Let's start with Orris. दोस्तों Orris का नोट जो है आपको याद होगा, दियोरम इंटेंस, दियोरम पूरी सीरीज फ्रांसवा दिमाशी जिन्होंने सोवाज बनाया था दोस्तों, उन्होंने तीस परसेंट है इसमें और इसका सेंट। और इस दोस्तों एक बहुत ही महंगा परफ्यूम कंपोनेंट है, एक जड़ होती है जिसे Orris बोलते हैं, और उसके उसके जो फूल होते हैं, जो आयरिस आप परफ्यूमरी में देखते होंगे, आयरिस का नोट, आयरिस का नोट, वो दोस्तों Orris से ही आता है, Orris रूट से आता है। तो ये कोई फ्लोरल नोट नहीं है। ये परफ्यूम को एक मीठा सा पाउडरी सा टच देता है दोस्तों। बहुत लोग इसे लिपस्टिक की वाइब भी कहते हैं परफ्यूम में। तो this is Orris from Givco, I think Givaudan का होगा। बिल्कुल वही दोस्तों चौक की तरह, अगर ब्लैक बोर्ड पे जो चौक की खुशबू होती है दोस्तों, उस तरीके की खुशबू इसकी बड़ी हल्की सी स्वीट सी, थोड़ी सी लीनियर है, पाउडरी खुशबू है बिल्कुल, लेकिन एक ऐसा टैल्कम पाउडर जिसमें कोई भी खुशबू जोड़ी नहीं गई हो या ना मिलाई नहीं गई हो, उस तरीके की इसकी, इसकी खुशबू है। And it is a very simple chalky scent, मज़ेदार लगा ये scent. Let's move on to a very interesting scent which is birch. दोस्तों बर्च टार आपको याद होगा अवेंटस के पुराने बैचेस, ये वो बर्च के वजह से दोस्तों, बर्च एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जिसे I think इफ्रा ने बैन कर दिया था या हैवी रेगुलेट हैवीली रेगुलेट कर दिया था, इसीलिए अवेंटस का फॉर्मूला चेंज हो गया था। और बहुत लोगों को जो कहते थे ना स्मोकी बैच नहीं मिलता, स्मोकी बैच नहीं मिलता, तो बर्च जो है दोस्तों एक पेड़ का सैप होता है, यानी कि उसके अंदर से निकला हुआ जो एम्बर होता है, ठीक है, not exactly amber but आप समझ सकते हैं मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए जल्दी से बर्च को स्प्रे करते हैं, और ये लेदर को रिप्लेस करने के लिए परफ्यूमरी में यूज़ होता है। तो हमने बर्च ले लिया यहाँ पर सिक्स परसेंट। Let's see, आहा, बहुत यूनिक सी सी खुशबू है दोस्तों, थोड़ी सी मस्की भी है, और जो अपने टाइगर बाम वगैरह नहीं आते हैं उसका अगर मेंथोलिक एस्पेक्ट हटा दिया जाए, बस ऊपर ऊपर से अगर उसके वुडी नोट्स ले लिया, थोड़ा बहुत पचूली की इसमें मीठी मीठी हिंट्स भी हैं दोस्तों, विच इज़ वेरी यूनिक. मैंने ऐसा नहीं एक्सपेक्ट किया था बर्च को, बट I am sure कि बहुत सारे ऐसे फ्रेग्रेंस है जो ऊद बेस्ड फ्रेग्रेंस है, थोड़ी थोड़ी इसकी स्मेल नागर मोठा टाइप की भी लग रही है, minus the muskiness, very airy, very balsamic kind of tone. तो टारी नोट है दोस्तों, तो वो मिलेगा ही मिलेगा। वेरी इंटरेस्टिंग दोस्तों, बड़ा मजा आया इसे सुनकर। बर्च टार, क्रीड एवेंटस के पुराने बैचेस में दोस्तों बर्च टार का हैवी हैवी इस्तेमाल था, इसीलिए उससे लेदर के, हाँ एग्जैक्टली, इसीलिए मस्की टोन आ रहा है, इसीलिए शायद इसे इस्तेमाल करते हैं लेदर परफ्यूम का नोट देने के लिए, अकॉर्ड देने के लिए। अब हम बात करेंगे दोस्तों कैफीन, वाह वाह, कॉफ़ी का नोट। वैसे आपको बता दूं कि परफ्यूम इंडस्ट्री, फ्रेग्रेंस इंडस्ट्री और जो अपनी खाने वाली फूड इंडस्ट्री, जितने भी केमिकल्स आप खाते हैं ना, जो toffee, milk, banana flavoured this, strawberry flavoured this, दोस्तों हार्डली कोई नेचुरल्स यूज़ करते हैं या नियर नेचुरल्स यूज़ करते हैं। आप कभी डब्बा पढ़ेंगे उसमें आपको समझ में आ जाएगा। So all these big companies like I F F and all those, ये लोग परफ्यूम के भी जो सेम प्रोडक्ट्स बनाते हैं वही इन इंडस्ट्रीज को भी जाते हैं। आपके हैंड लोशंस के अंदर जो खुशबू आती है, लिपस्टिक के अंदर जो खुशबू आती है, you know body products and stuff, ये सारे फ्रेग्रेंस इंडस्ट्री वाले केमिकल इंजीनियर्स ही बनाते हैं, बड़े बड़े साइंटिस्ट, अरोमा साइंटिस्ट ही बनाते हैं दोस्तों। तो बहुत मज़ेदार चीज़ है, कभी आप इसके बारे में पढ़िएगा। यानी आज तो हम बस जल्दी जल्दी जा रहे हैं इन नोट्स के थ्रू बस एक एक्सपेरिमेंट के तौर पर। एंड कॉफ़ी, यार कॉफ़ी किसको पसंद नहीं है। सोचिए परफ्यूम में जब कॉफ़ी का नोट आता है तो क्या एक्चुअली कॉफ़ी का नोट है? नहीं दोस्तों, ये सारे अरोमा केमिकल। ओ हो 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 भाई, ये आपको बताऊं, जो अपनी कॉफ़ी वाली टॉफ़ी आती है, बचपन में खाई होगी, अभी भी खाते हैं बच्चे, क्या नाम होता है उसका, कॉफ़ी टो या समथिंग लाइक that. बिल्कुल इसके ऐसी स्मेल है यार, hazelnut, cream, coffee, cold coffee और अंदर एक कैंडी लाइक। अरे यार बिल्कुल, मतलब ऐसा लग रहा है कि आप इसको खा सकते हैं। जस्ट इमेजिन, जस्ट इमेजिन कि कितना ब्यूटीफुल नोट है ये। और ये अगर किसी परफ्यूम में डाल दिया तो परफ्यूम को गुरमंड बोला जाता है, यानी कि खाने के आइटम से इंस्पायर्ड। इसमें वनीला का भी क्रीमीनेस आ रही है, ब्यूटीफुल नोट, ब्यूटीफुल। तो अगर किसी को ये फ्रेग्रेंस इंग्रेडिएंट यूज़ करना है अपने परफ्यूम में तो आपका फ्रेग्रेंस जो है बिल्कुल यमी, टेस्टी, एकदम, अ, कोल्ड कॉफ़ी की तरह विद कॉम्प्लेक्स न्यूआंसेस। इसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स न्यूआंसेस। क्रीमी टोन भी है, कैंडी की मिठास भी है, कैंडी की चॉकलेटीनेस भी आ रही है, कैरेमल का तीखा टिंज भी आ रहा है, and you get that coffee vibe. So interesting. सोचिए एक AROMA CHEMICAL दोस्तों और इतनी सारी खुशबुएं। सो इंटरेस्टिंग, ये बड़ा मज़ेदार था भाई, यमी रियली। अब चलते हैं, ये क्या है, सेटलॉक्स। और एक, अ, इंटरेस्टिंग अक्वाटिक अपने पास यहाँ पर इंग्रेडिएंट था, अभी उसको भी डिस्कस करेंगे, जो अपने अक्वाटिक, अ, फ्रेग्रेंसेस में जाता है, वो मैं डिस्कस करना चाहता था दोस्तों, आपको बताना चाहता था। जो मीठी समुद्री खुशबू, हाँ ये रहा सामने, इसको भी मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, बड़ा मज़ेदार नोट है। आप कितना कुछ सीख लेंगे आज के वीडियो में, आप सोचिए। तो वी आर डिस्कसिंग सेटलॉक्स, ये मुझे भी नहीं पता है। अगर कपिल व्यास भाई, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ आप नीचे मेंशन कीजिएगा, अपनी वेबसाइट वगैरह सब मेंशन कर दीजिएगा, ताकि हमारे दोस्तों को मौका मिले ये सब खरीदने का, सीखने का, जानने का। या आप अगर परफ्यूमरी के क्लासेस ऑफर करते हैं तो definitely please help my, uh, boys and girls out. Cetalox very interesting दोस्तों, मुझे डिज़ाइनर परफ्यूम्स की याद आ गई। बहुत हल्का, बहुत बहुत लाइट सा बाल्जामिक नोट है दोस्तों, एकदम वेपरस सा विक्स और पेपरमिंट के बीच की चीज़ है ये। I don't know ये परफ्यूम को क्या नोट देता है, maybe some aquatic notes, maybe some salty sort of notes, क्योंकि उसी तरीके का लग रहा है ये सेटलॉक्स। मैं एग्जैक्टली बोल नहीं सकता हूँ, यूजुअली इनके नाम से तो पता चल जाता है, but this is a very interesting note. बड़ा ही प्यारा सा बाल्जामिक नोट है। मुझे लगता है कि ये अपने जो अक्वाटिक फ्लोरल फ्रेग्रेंस होता है, एक फ्रे-, एक फ्लोरल टच भी है इसमें, मतलब थोड़ा सा क्रीमी फ्लोरल टच है, गार्डीनिया टाइप की खुशबू दे रहा है। Very interesting but very elusive, यानी कि भाग रहा है, आपकी नाक से दूर भाग रहा है। Very interesting scent. I don't know इसको कहाँ यूज़ करते होंगे। I think maybe as a बेस इंग्रेडिएंट यूज़ करते होंगे या सपोर्टिव इंग्रेडिएंट यूज़ करते होंगे। अरे मज़ेदार चीज़, Iso E super, Iso E, Iso E आपने सारे यूट्यूबर्स के मुंह से सुना होगा भाई साहब। Iso E क्या है वो, क्रीड एवेंटस Iso E. तो ये है अपने aquatic fragrances Iso E, Acqua di Gio Iso E. क्या है ये Iso E? अपने पास Iso E के दो वर्जन हैं यहाँ पर। एक इन्होंने भेजा Iso E सुपर, ये दोस्तों एक प्राइम मॉलिक्यूल है। इनफैक्ट एक कंपनी है गेजा शॉन की, वो बहुत बड़े एक परफ्यूम वाला दोस्तों, उन्होंने एक कंपनी बना दी थी मॉलिक्यूल करके, परफ्यूम्स के नाम होते थे मॉलिक्यूल 0 1 2 3 4। वो दोस्तों ऐसे सिंपल इंग्रेडिएंट्स के ऊपर परफ्यूम्स बनाकर लॉन्च करते थे, वो पता नहीं बड़े पॉपुलर भी थे। Iso E के बारे में कहते हैं कि दोस्तों ये एक बहुत ही ज़बरदस्त फिक्सेटिव है, परफ्यूम को काफ़ी लॉन्जेविटी देता है, फेरोमोनल इसका इफेक्ट होता है। तो सबसे पहले हम Iso E सुपर मारते हैं। बहुत ही तारीफ सुनी है इसकी, भैया मज़ा आने वाला है। भर भर के मार लिया मैंने यहाँ पे Iso E, हालांकि मैंने इसे स्मेल कर रखा है, I know what to expect, but still बहुत दिन हो गए यार, यही इसकी मिस्ट्री है। और बहुत लोग जो पूछते हैं ना क्रीड एवेंटस कभी हमें खुशबू आती है कभी नहीं आती, दोस्तों वो Iso E का इफेक्ट है। ये इतना इल्यूजिव और मिस्टीरियस प्रकार का नोट है कि कभी खुशबू आएगी कभी नहीं आएगी, कभी आप भूल जाएंगे इसके बारे में। ये I think एक सिंथेटिक मॉलिक्यूल है जो परफ्यूम परफ्यूम्स को क्या करता है कि परफ्यूम्स को इस तरीके से आपके ऊपर ढाल देता है, इस तरीके से फिक्स कर देता है कि बार बार वो नोट जो है आपकी नाक को इरिटेट ना करें, एट the same time आपके अगल बगल वो खुशबू हमेशा बरकरार रहे। तो मुझे एक सेंट बबल सा मिल रहा है, बट एग्जैक्टली मैं नहीं बोल सकता हूँ कि खुशबू यहाँ से आ रही है कि यहाँ से आ रही है। तो ये दोस्तों अरोमा केमिस्ट्री का एक कमाल है Iso E सुपर। अगर <laughs> यार बिल्कुल ही नहीं आ रहा है, जबकि आपने देखा मैंने कितने स्प्रेज मारे थे, मैं तुरंत एनोस्मिक हो गया, इसे कहते हैं एनोस्मिया, यानी कि मुझे स्मेल ही नहीं आ रही। तो this is something which is really mysterious. At the same time कभी कभी मैं सांस ले रहा हूँ तो खुशबू आ रही है, तो क्रीड एवेंटस के बेस नोट्स की डेफिनेटली याद आ रही है, और जो भी उस तरीके के अक्वाटिक फ्रेग्रेंसेज होते हैं उसकी याद आ रही है। I think iso एक चीप मॉलिक्यूल है, बहुत लोग अपने परफ्यूम में यूज़ करते हैं, लोकल परफ्यूमर्स भी यूज़ करते हैं। दोस्तों इसका बेसिकली जो इसकी जो बेसिकली खुशबू कहना थोड़ी सी कहूँगा मेटालिक नोट है, ये मेटालिक वुडी नोट है। और मुझे लगता है कि किसी भी परफ्यूम को अगर cedar like, yes exactly Atlas cedar की याद आ गई, सीडर यानी कि देवदार की खुशबू अगर देनी हो ना तो ये आप लीजिए। इसमें कोई मिठास नहीं है बाय the way दोस्तों, इसमें कोई भी अक्वाटिकनेस नहीं है, लेकिन ये एक, इसमें एक एरीनेस है, एक वुलीनेस है इसके अंदर, जो फ्रेग्रेंस को मुझे लगता है एक बहुत ही तगड़ा बेस नोट देता होगा, एकदम सिल्की स्मूथ वेरी मिस्टीरियस। और अगर इसमें हम थोड़ा सा वाइट मस्क मिला दें तो दोस्तों बहुत ही प्यारी सी फ्रेग्रेंस जो अपनी हर जगह मिल जाती है, वाइट मस्क वाइट मस्क वाली खुशबू आ जाएगी। Now let's spray Iso E super local, यानी कि अपना कोई इंडिया का होगा। बाय the way दोस्तों बड़ी बड़ी परफ्यूम कंपनीज के इंडियन ब्रांचेस भी हैं, अगर ये बात आपको नहीं पता है तो बता देता हूँ। जीवोदान वगैरह के भी बड़े फर्मिनिश, जीवोदान, इनके इंडियन ब्रांचेस भी हैं। तो अपने जो परफ्यूमर भाई लोग होंगे उनको ये सारी चीज़ें पता होंगी, बट अपनी लोकल जनता को तो नहीं पता होता। सो हम हैं आपको बताने के लिए चीज़। इसका स्प्रेयर थोड़ा सा वीक है दोस्तों, बट let's see smell आती भी है कि नहीं। बड़ा इंटरेस्टिंग मॉलिक्यूल था ये। I hope bore नहीं हो रहे होंगे आप, चाह रहा हूँ मैं इंटरेस्टिंग रखूँ and I just go through quickly. ये थोड़ा सा उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं लगी, थोड़ा सा इसमें अल्कोहल का स्मेल आया। I don't know dilution कितना है, पहला वाला पंद्रह परसेंट था, ये कितनी परसेंट है इसमें मेंशन नहीं है। तो ये तो बिल्कुल ही स्मेल नहीं आ रही भाई साहब। सॉफ्ट वुडी, I think अगर मेरे से पूछे कि आप कौन सा प्रेफर करेंगे तो मैं Iso E सुपर ये गामा वर्जन मुझे पसंद आया। फिफ्टीन परसेंट कॉन्सेंट्रेशन, यानी कि फिफ्टीन परसेंट एसेंशियल ऑयल है और बाकी एथेनॉल है। चलिए अब चलते हैं Hedione. Hedione दोस्तों I think एक पावरफुल फ्लोरल नोट है जो मीठा मीठा टाइप का होता है। गेस कर रहा हूँ, I could be completely wrong here. Let's spray it and see. हाँ, बोला था ना मैंने, मीठा मीठा chewing gum, fruity, bubble gum, mixed fruit bubble gum, Boomer की खुशबू। बूमर खाया आपने? हमारे ज़माने का एक बड़ा ही पॉपुलर च्यूइंग गम था, Center Fresh, Boomer, Big Babol. तो वो यहाँ पर बिग बबल, बबूल जो भी था वो बड़ा मज़ेदार था, उसके अंदर स्टिकर वगैरह भी आते थे जब हम छोटे बच्चे थे। So this is fruity bubble gum kind of fruitiness, प्यारी खुशबू है, बिल्कुल नाक को नहीं चुभ रही। दोस्तों सबसे कमाल की चीज़ आपको बताऊँ, ये सारे केमिकल्स, आप इतने केमिकल्स मैंने सूंघ लिए लेकिन नाक को नहीं चुभते हैं। यही अगर मिडिल ईस्टर्न परफ्यूम जो सस्ते वाले अपने होते हैं, अगर मैं चार पाँच सूंघ लेता तो मैं बिल्कुल परेशान सा हो जाता, अभी मैं बिल्कुल नहीं हो रहा हूँ। ये होती है दोस्तों quality. This is all like expensive material. So all thanks to Kapil भाई, thank you so much for doing this. अरे उन्होंने बहुत पहले भेजा था पैकेज और मैं अब निकाल रहा हूँ। तबीयत ठीक नहीं रहती थी दोस्तों, बहुत लोगों को पता ही है जो मुझे फॉलो करते हैं, हमारे पुराने भाई लोग जो हमेशा जुड़े हुए हैं। चलिए किसी इंटरेस्टिंग नोट को उठाते हैं। Black Agar, अरे बहुत सारी कंपनीज का आपने देखा होगा यार, सुगंध को वुगंध को भी जो है लखनऊ के, उनके पास Black Agar ये सब देखा होगा आपने। ये एक टिपिकल ब्लैक ऊद, Black Agar, ये दोस्तों एक अगरवुड का रिप्लेसमेंट है perfumery में, I think synthetic है। एंड let's spray this. इसका तो मुझे अंदाज़ा है, बड़ा शार्प सा लेदरी सा होता है, मोनोटनस सा होता है। Yes exactly, sharp, leathery, resinous, balsamic, जो माथे में तेल लगाते हैं ना नवरत्न, उसके अंदर जो मस्की नोट्स होते हैं, जो शार्प हर्बल खुशबू, बट अच्छी खुशबू है यार, कॉम्प्लेक्स खुशबू है इसकी यार। ये बिल्कुल अतर के जैसी खुशबू है इसकी, मतलब ऐसा लग रहा है, मतलब ब्लैक अतर, this is thirty percent concentration. अगर इसे आप ड्राई सूंघेंगे बहुत कॉन्सेंट्रेशन फॉर्म में तो आपको बिल्कुल टार की खुशबू आएगी, टार की खुशबू आएगी, जिस टार से रोड बनाते हैं ना, डाम्बर जिसे बोलते हैं लोकल भाषा में, उस तरह की खुशबू। बट थोड़ी सी मस्कीनेस भी है, थोड़ी सी वुलीनेस भी है, बड़ी प्यारी खुशबू है यार इसकी, बड़ी कमाल की खुशबू है। Black Agar कमाल का केमिकल है यार, अगर इसके साथ अगर मुझे परफ्यूम बनाना हो तो डेफिनेटली मैं इसको यूज़ करूँगा। एकदम डीप डार्क ओरिएंटल सेंट, देसी खुशबू, शाही खुशबू, वेरी नाइस। अब मैं समझ रहा हूँ मस्कीनेस ज़्यादा है, हैवी है, ऑयली है ये सेंट, मतलब आप इसकी जो थिकनेस है, इसकी जो रिचनेस है, उसको आप बिल्कुल नाक से पैल्पेट कर सकते हैं। वेरी ब्यूटीफुल, मैंने यार मज़ा आ गया देखिए लगा कर इसे, क्योंकि मैं कुछ और समझ रहा था but this is something else. अब दोस्तों चलते हैं एम्ब्रोफिक्स। मुझे लगता है Ambroxan का, Ambroxan के बहुत सारे दोस्तों वेराइटीज़ आती हैं, ठीक है। तो ये है एम्ब्रोफिक्स और टेन परसेंट कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। बहुत ही खूबसूरत लगा मुझे ये black agar stand out perfume ingredient. High hopes from Ambroxan. Sauvage का कोई भी रिव्यू करता है इंक्लूडिंग मी, तो हम कहते हैं Ambroxan Ambroxan. Let's see पता भी है कि नहीं हमें Ambroxan होता क्या है, हम अज्यूम करके चलते हैं। Ambroxan दोस्तों एक fruity aquatic kind of note है जो परफ्यूम्स को फ्लोरल बनाता है, अक्वाटिक बनाता है। स्ट्रेंज, अभी कोई अगर बोलेगा तो मुझे नहीं पता चलेगा कि ये Ambroxan है और <laughs> दियोर सवाज में क्या Ambroxan. I think Dior Sauvage में जो लैवेंडर और जो वो पेपर का जो कॉम्बिनेशन है वो नाक को लगता है कि शार्प बड़ा सा अब्रेसिव सा डिटर्जेंट लाइक, उसको लोग Ambroxan समझ लेते हैं। This Ambroxan is completely different. By the way दोस्तों, अभी तक नाक में मेरे Black Agar की खुशबू बस गई है, तो that is something. अगर मुझे नहीं समझ में आएंगे तो अभी मैं वीडियो बंद कर दूंगा और हम ये बाकी डिस्कस करेंगे कभी और, क्योंकि फिर मज़ा नहीं आएगा ना, समझ ही नहीं आएगा। कुछ इंटरेस्टिंग नोट्स भी हैं इसमें, बहुत ज़बरदस्त। या एक काम करते हैं दोस्तों, आज वीडियो यहीं पे बंद कर देते हैं आधे, क्योंकि ऑलमोस्ट बचे हुए हैं, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, आप लोग बोर हो जाएंगे। तो मैं, मैंने जितने भी टेस्ट किए हैं उसको अलग कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर बहुत इंटरेस्टिंग है। कुछ अक्वाटिक हैं, अक्वाटिक्स जो अपने परफ्यूम को अक्वाटिक बनाते हैं, समुद्री बनाते हैं। फिर यहाँ पर कुछ बहुत ज़बरदस्त फ्लोरल नोट्स भी दिख रहे हैं मुझे। फिर मुझे दिख रहा है वनीला का नोट, बहुत ही प्यारा, और बकरा रूज वगैरह में जो इस्तेमाल होता है नॉर्लिम्बनॉल, इसको देखिए बिल्कुल कलरलेस लिक्विड है। क्लियर ऊद परफ्यूम्स में नॉर्लिम्बनॉल, नॉर्लिम्बनॉल का बहुत ही इस्तेमाल होता है, बहुत ही POPULAR molecule है। तो इसका भी रिव्यू करने में बड़ा मज़ा आएगा दोस्तों। रिव्यू क्या कर रहा हूँ, मतलब डिस्कस कर रहा हूँ आपके साथ। तो हमने आज डिस्कस किया one two three four five six seven eight nine, एक और कर लेते हैं, दस हो जाएगा। Ambroxan भाई कंप्लीटली इल्यूसिव, समझ ही नहीं आया क्या है, मतलब almost like iso E, so fixative में भी वनीला वाला कर लें क्या। कश्मीरन भी है दोस्तों यहाँ पर, कश्मीरन जो सिल्की नोट लेता है। Let's go with vanilla, simple होता है। और एक हमने वनीला लाइक कुछ डिस्कस कर ही लिया, let's spray this and see. और ये है बाय the way दोस्तों एथिल वनिलिन थर्टी परसेंट। मुझे लगता है जो मैं कहता हूँ ना ड्राई वनीला का नोट आ रहा है, ड्राई वनीला का नोट आ रहा है, स्पेशली क्रीड के फ्रेग्रेंसेस में। ओहो भाई, high quality vanilla ice cream.
This is amazing यार, क्या मज़ा आ रहा है। मतलब ये सारी चीज़ें हैं जो मैं एंजॉय करता हूँ, अपने बिजी शेड्यूल से टाइम निकाल के आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ, बस इसलिए नहीं कि परफ्यूम बेचने वालों को प्रमोट कर सकूँ, या आज जैसे कंट्रोवर्सी हो रही थी एक वीडियो पे कि ये सस्ता में मिल सस्ते में मिल रहा है ये वो। दोस्तों मैं इतना कॉम्प्लिकेटेड इंसान ही नहीं हूँ, मैं वीडियो बनाता हूँ ताकि आप तक इन्फॉर्मेशन पहुँचे। अगर आप चाहते हैं कि आप कहीं और से परफ्यूम खरीदें, खरीदिए, किसी ने मना नहीं किया है, मैंने कभी नहीं बोला। इनफैक्ट मैं तो आपके साथ शुरू से क्लियर हूँ भाई, जिसको जहाँ से परफ्यूम सस्ता मिल रहा है, पुराने वीडियोस उठा के देख लीजिए। ज़बरदस्ती कंट्रोवर्सी करने वाले कुछ ग्रुप्स हैं जो ज़बरदस्ती परेशान करते हैं और पूरे पर्पस को यूट्यूब को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, क्योंकि ये हमने जो माहौल बनाया है, ये जो हमने फ्रेगरेंस कम्युनिटी बनाई है, आपको पता है कितनी मेहनत और कितने संघर्ष से बनाई है। कितनी बार मैं एबसेंट रहा, कोरोना का पीरियड आया, उस समय हमने सफ़र किया ऑलमोस्ट एट नाइन मंथ्स, उसके पहले एक साल तक मैं यूट्यूब से गायब था, उसके बाद भी आप लोग मुझसे जुड़े हुए हैं। तो ये जो कुछ फ्रिंज ग्रुप्स हैं ये हमेशा परेशान करते रहेंगे, कुछ ना कुछ कमेंट डालते रहेंगे, कुछ ना कुछ कंट्रोवर्सी मसाला चाहिए। अरे अगर कोई मेरा रिकमेंड किया, कोई मुझे अगर सपोर्ट कर रहा है, तो मेरा ये दायित्व बनता है कि मैं उसके परफ्यूम को फीचर करूं, उसके बारे में आपको बताऊं, ताकि आप ले सकें, आप जान सकें उसके बारे में, क्योंकि वो हमारे चैनल को सपोर्ट कर रहा है। अगर किसी भी सस्ते परफ्यूम बेचने वाले को अगर इतना इंटरेस्ट था तो क्यों नहीं मुझे पहले अप्रोच किया उन्होंने, कभी अप्रोच नहीं किया। अब शायद मेरी सादगी को मिसअंडरस्टैंड कर लेते होंगे, है कि नहीं? हालांकि ये सब बातें मुझे बोलनी नहीं चाहिए, बट मेरी सादगी को मिसअंडरस्टैंड मत कीजिए, ठीक है, क्योंकि मैं भी समाज में कुछ हूँ। I am also a powerful person just like you. If you think you are a powerful person, I am also a powerful person. When I say I am a powerful person, I say I have a lot of friends, I have a very good community of friends, और ये पूरी इंडिया में, पूरी दुनिया में है। So we come from a background where we are genuinely concerned about the people we are attached to. तो दोस्तों प्लीज़ ये सारे जो फालतू की जो धाराएँ जो धाराएँ लग जाती हैं, इससे दूर रहना है, ये कंट्रोवर्सीज में नहीं पड़ना है। Let's be happy, एक बढ़िया एटमॉस्फेयर बनाएं। जितने भी बिजनेसमैन हैं दोस्तों, बिजनेस आप यूट्यूब के बाहर रखिए, आपको जो करना है अपने फेसबुक पे कीजिए, इंस्टाग्राम पे कीजिए, यहाँ मत लेकर आए। यहाँ पर हमने बड़ी प्यारी एक फ्रेग्रेंस कम्युनिटी बनाई है। मैंने शुरू से कहा है सुगंधित भारत कैंपेन। मैंने हमेशा अपने नेबर्स को रिस्पेक्ट दिया हो, चाहे वो अपने पाकिस्तानी भाई हों, चाहे बांग्लादेशी भाई हों, चाहे कोई भी अपने सराउंडिंग कंट्रीज़ के जो हमारे चैनल को देखते हैं, इंडिया के बाहर भी देखते हैं, उनको मैंने शुरू से अप्रिशिएट किया। गल्फ़ में इतनी इज्जत मिलती है, इतना प्यार मिलता है, और ये आज से नहीं है, इतने बड़े बड़े ब्रांड्स हम लोग इंडिया में लेकर आए, हमने डॉक्यूमेंट्रीज बनाई, आज बैठ के ये वीडियो बना रहे हैं। किसी बंदे ने यार ये सब कुछ प्रिपेयर करके मुझे भेजा, क्यों भेजा है, उसको क्या मिलेगा इससे? उसको यही मिलेगा कि उसे एक्सपोजर मिलेगा, लोगों को perfume molecules के बारे में पता चलेगा। लेकिन आप कभी ये सेट किसी के लिए बना कर देखिए और देखिए कितना एफर्ट लगता है। So this is again I will say is what I am trying to do on my channel. ये कोई बिजनेस वेंचर नहीं है, यहाँ पर एक रुपया इन्वॉल्व नहीं है। और चलिए इस सेंट के बारे में बात करते हैं। ये तो हो गई बकवास, इग्नोर this part.
लेकिन ये बोलना ज़रूरी था दोस्तों। Anyway, so ethyl vanillin, beautiful beautiful ice cream vanilla का नोट। अगर आप रात में कभी कभी मन करता है चले जाते हैं बाइक पर, मैं कभी कभी जैसे हम लोग को भी मन करता था चले आए, आइसक्रीम खा लिया बच्चों के साथ, you know family, this is that vanilla ice cream. I mean vanilla ice cream का फ्लेवर इसी से आता है, that is for sure. This is absolutely that, this is the essence of vanilla. Beautiful vanilla scent, soft है, थोड़ा सा क्रीमी है, नटी नहीं है, थोड़ा सा ड्राई भी है। अगर इसको हम थोड़ा और डाइल्यूट कर दें तो और बढ़िया ड्राई नोट निकलेगा, but it is so authentic, so beautiful, so rich. थोड़ी सी इसमें बिटरनेस है, वनीला बाय नेचर थोड़ा सा बिटर होता है, थोड़ा चॉकलेटी होता है। मेरे पास वनीला पॉड्स भी हैं जो मैं सेशेल से लेकर आया था। सो तो दोस्तों I hope आज का वीडियो आपको मज़ेदार लगा हो। आज मैंने सोचा कि ये छुट्टी का दिन है, कुछ स्पेशल करते हैं, कुछ इंटरेस्टिंग बताते हैं। बहुत सारे सेंट्स यहाँ पर बचे हुए हैं, 1 2 3 4 5 6, ऑलमोस्ट 8 से 9 सेंट्स बचे, बचे हुए हैं। इसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगे, लगे तो लाइक बटन दबा के हिला दो पूरी दुनिया को दोस्तों। ये शेयर करो वीडियो उन लोगों के साथ जो बस यूट्यूब पर अपना धंधा चला रहे हैं, दूसरों को परेशान कर रहे हैं। शो देम कि हम क्या कर रहे हैं इस कम्युनिटी में। We are trying to be something different, we have no competition, we are not trying to compete with other YouTubers. Love to all my brothers who are doing YouTube videos. मैं हमेशा उनको सपोर्ट करता रहूँगा। I would I would want them to have more subscribers than me. सब आगे बढ़ते चलिए भाई, मुझे लेकिन अपने मिशन से जुड़े रहने दीजिए। This is what I want, I don't want any controversies. Love you all, take care. जिस तरीके से आपने मेरा साथ दिया है, जिस तरीके से मैंने आपको प्यार दिया दोस्तों, ये प्यार बरकरार रहना चाहिए, चाहे आप दुनिया के किसी भी कोने से आते हो, किसी भी सोच वाले हों। Let's do this guys, let's make, let's give you know the, the let's bring back the pride of Indian perfumery. और ये aroma chemicals के साथ सोचिए कि ये अगर स्टार्टअप्स ग्रो करेंगे तो इंडिया को कितना हेल्प मिलेगा, लोगों को कितनी मदद मिलेगी। आज रिपब्लिक डे है दोस्तों, कुछ तो इमोशंस जागते होंगे ना जब आप सुनते होंगे अपने देश के बारे में। और जो इंसान अपने देश से प्यार करता है वो दूसरे लोगों की भी नेशनैलिटी को रिस्पेक्ट करता है, वो उनके नेशनल प्राइड को भी रिस्पेक्ट करता है। That is what I feel and that is what army men do. Even in wars, you give importance, you give the same respect to a living soldier as a dead soldier. दोनों, दोनों को बराबर इज्जत मिलती है because these things are governed by laws, by not just by emotions दोस्तों। तो उस डिसिप्लिन को कभी तोड़िए मत और हर इंसान को खुश रहना चाहिए, सीखने की लालसा होनी चाहिए, अ, सीखना चाहिए कि हम क्या कर सकते हैं इन चीज़ों के साथ, इन बेसिक केमिकल्स के साथ क्या खूबसूरत मिस्टीरियस चीज़ें बनाकर दुनिया को दिखा सकते हैं। So I hope my young boys and girls, they are learning these things and they are staying away from all the nonsense out there. ये एक बड़ी अच्छी हॉबी है दोस्तों, अगर आप इसमें घुस गए परफ्यूम मेकिंग में तो आपको एक बहुत अच्छी प्यारी you know peace giving एक, um, ऑक्यूपेशन मिल जाता है and you can continue with that, you can grow. Perfume courses are very expensive outside, so I am trying my best to give you exposure of these little chemicals. मैं कोई परफ्यूमर नहीं हूँ, मैं बिल्कुल भी कोई बिजनेसमैन नहीं हूँ, बिल्कुल भी टेक्निकली एप्ट नहीं हूँ परफ्यूम बनाने के, लेकिन दोस्तों ये सब बनाने का यही एक, um, जो कॉन्सेप्ट है, ताकि आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल सके। और मैं पूरी कोशिश करता हूँ, I may be wrong sometimes, I may be aggressive sometimes, but that's how I am and I try to do what I can do to the best of my abilities. बस बस इतना ही कहूँगा दोस्तों। चलिए फिर मिलते हैं एक और धमाकेदार रिव्यू के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all.